Hello students, this is Neeraj Gupta. पिछली दो वीडियो में हम Circular Flow of Income के बारे में पढ़ रहे हैं. First वीडियो में मैंने आपको बताया था, there are four factors of production and there are four factor payments. दो सेक्टर हैं, Households and Firms. दूसरी वीडियो में हमने three phases of Circular Flow के बारे में पढ़ा था. अब इस वीडियो में हम Circular Flow को Study करेंगे from the angle of Real Flow and Money Flow. अब ध्यान से मैं पहले बिना एक Circular Flow बनाए, वो मैं बार में बनाऊंगा. अभी मैं आपको Simple एक, बहुती Simple process से समझाने कुछ करता हूँ. सबसे पहले मैंने का मेरे पास दो सेक्टर हैं, एक है Household और एक है Firms. अब देखिएगा कि Economic Angle से यह कैसे स्टार्ट होता है. सबसे पहले Household से, Firms के पास क्या जाएगा? Factor Services. मैं फिर से बोलता हूँ, सबसे पहले Household से, Firms के पास क्या जाएगा? Factor Services. आप शाहिए भूले नहीं होंगे बिल्कुल भी. It is Land, Labor, Capital and Enterprise. यह चार चीजे जो है जाएगी. So this is the first step. उसके बाद क्या होगा? अब दूसरे स्टेप पर हम चलते हैं. तो Firms, Household को यहां से, अब यह वापिस पैसा आएगा गूम के, by way of Factor Services. I'm sorry, Factor Payments. The second is, Factor Payments. अगर हम बात करते हैं Factor Payments के तो यह क्या होगा? Rent, Wages, Interest and Profit. तो मैंने आपको पहला स्टेप क्या बताया? Household से Firms के पास जारी है Factor Services और Firms से वापिस आ रहा है Factor Payments के फॉर्म में. अब Household के पास आ गया पैसा. तब यह पैसा वापिस Firms को देंगे और इसको हम बोलेंगे Consumption Expenditure. क्या बोलेंगे? Consumption Expenditure. चीक है? आप देख रहे हैं पैसा जा रहा है, वापिस आ रहा है अब फिर पैसा. जब Household के पास पैसा आ गया अब उनको चाहिए Goods and Services तो वो उस पैसे को खर्च देंगे. तो this is Consumption Expenditure. अब हम फिर से वापिस चलते हैं. जब Firms को पैसा मिली गया तो वो Household को naturally उस पैसे को लेगे रख तो लेंगे नहीं. तो वो क्या करने बाले हैं? Basically इसके बदले में उनको Goods and Services प्रोवाइब करेंगे. ठीक है? So this is basically a complete circular flow of income. अब ही मैं इसको एक डाइग्राम, एक circular way में भी समझाऊँगा. अब ही मैंने इसको जानबूच के simplified way में आपको बताया है. तो Household से पहले गई फैक्टर सर्विसेस, फैक्टर से बापिस आई फैक्टर पेयमेंट्स, यहां से गया consumption expenditure और फिरम से फिर आया Goods and Services. है ना easy? इसको समझने में कुछ भी मुश्किल नहीं है. डाइग्राम भी बहुत ही simple है. अभी मैं आपको बताता हूँ. तेकि उससे पहले मैं आपको एक बड़ी simple सी चीज़ बताता हूँ. जब actual कोई चीज जारी है, physical कोई चीज जारी है, तो definitely इस actual या physical को आप बोल सकत हो, real flow या physical flow. यह मैंने एक concept आपको बता है, यह actually में जब कोई चीज ट्रांसफर हो रही है, physical form में, तो actually physically अगर कोई चीज जारी है, तो उसको बोलते है real flow, physical flow. और अगर पैसा जा रहा है, तो उसको आप बोल सकते है money flow. money flow का एक दूसरा नाम और रख दिया है, nominal, for name sake, otherwise इसको आप इग्नोर करो, real flow and physical flow, यह अच्छा है समयनने के लिए, और money flow को money flow के form में याद रखो, वो बात लगए examination point of view से, multiple choice question में छोटी-छोटी चीज़े पूछ लेते हैं, तो nominal flow भी relevant है, otherwise आप इतना ध्यान रखो कि real flow, physical flow है, और एक है money flow, अब आप ध्यान से देखो, यहाँ पर factor services जा रही है, अभी पैसे की मैंने कोई बात नहीं की, तो आप समझी सकते हैं कि यह flow, real flow है, यहाँ पर पैसा आ रहा है, तो यह वाला flow, money flow है, right, factor से पैसे आ रहे हैं इसी तरह से यहाँ से भी consumption expenditure में पैसा जा रहा तो यह real flow है, यह physical flow है, बहुत ही simple है, बहुत ही ज्यादा simple है, इसके उपर multiple choice questions करवाओंगा जो आपकी book में दी हैं, बहुत ही simple है, यह समझना बहुत ही असान है, सिर्फ थोड़ी सी presence of mind की जुरुत है, उसके बाद आप इसको easily समझ सकते हैं, इसमें कुछ भी ऐसा नहीं है जो मैं बहुत घहराई से बार-बार रिपीट करूं, और फिर आप वीडियो से पढ़ रहे हैं, वीडियो में तो ऐसे एक अच्छी बात है कि आप किसी भी वीडियो को दुबारा revise कर के देखी सकते हैं, तो मैं एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूं, इस बार flow के नाम के सा Again, it's a real flow and a physical flow, चलिए इसी को मैं डाइग्राम की फोर में भी बता देता हूं घ्यान से देखेगा हमारे पास two sector economy के हमने बात किया है, household and firms, तो हाणी शुरू कैसे होती है, कहानी शुरू होती है, real flow से, सबसे पहले क्या चीज आई, factor services, I'm sure कि आपको यह अच्छे से clear है, कि सबसे पहले factor services firms के पास जाती है, और उसके बाद क्या आती है, उसके बाद आएंगी हमारी factor payments, right, factor payments के बाद क्या होगा, इसके बाद यहाँ पर पैसा फिर से चला जाएगा, this is consumption expenditure, और यहाँ से वापिस क्या आएगा, goods and services, अब आप इसको जैसे मेरे पिछली वाली images बना बना के दिखाएती सीधा straight वैसे भी कर सकते हैं, लेकिन जादातर books में इसी तरह से ही समझाये हुआ है, आपको भी अगर exam के अंदर एक diagram बना के करना आजाए तो आप इस तरह से बता सकते हैं, इसमें कोई problem नहीं है, अब आप ध्यान से देखे हैं तो जो factor services जा रही है and goods and services आ रही है, ये वाला, ये वाला जो है, जिसको मैंने dark कर दिया, ये है real flow, ये है physical flow, और जो ये consumption expenditure है and factor payment जो पत्ली लाइन जा रही है, this is money flow, बस इतना ही अगर आपने समझ लिया, तो बाकी के सारे concept आपके पूरे chapter में clear हो जाएंगे, है ना, इस first chapter में आपके book के हिसाब से एक concept और है, flow and variable का, है ना, तो flow and stock का, जो variables हैं हमको दो तरह से हम study करते हैं, one is a flow and other is a stock, और भी छोटे म concepts हैं, बट वो सारे concepts में आपके laptop based videos में cover करूँगा, ठीक है, तो अभी इस video में इतना ही, मेरे ख्याल से आप अच्छे से इसको समझ चुके हैं, फिर भी कोई doubt हो, तो इस number के आप मुझे contact कर सकते हैं, 9599222549 पर, correct, videos available है, ngpaclasses.com, thank you.